आज हम पहुंचे हैं hathras lok sabha seat. ये लोकसभा सीट bjp का गढ़ कही जा सकती है। ये सुरक्षित सीट है, लेकिन यहां एसपी बीएसपी कभी नहीं जीत पाए। 1991 से लेकर 2004 तक लगातार यहां bjp जीतती आई। 2009 में आरएलडी जीती, लेकिन उस वक्त आरएलडी का गठबंधन bjp के साथ था। 2014 और 19 में भी यहां bjp का उम्मीदवार ही जीता। 2024 के चुनाव में यहां पर अनूप वाल्मीकि bjp की तरफ से हैं, जसबीर वाल्मीकि एसपी की तरफ से हैं और हेम धनगर यहां बसपा के प्रत्याशी हैं। यहां पर जाट और जाटव दोनों का कॉम्बिनेशन है और ये दोनों जातियां bjp के साथ इस इलाके में मजबूती के साथ खड़ी आई हैं। एक बार फिर यहां आरएलडी bjp के साथ आई है, यानी जो कोई संभावना बन सकती थी वो संभावना अब की बार कम हो गई है। हम हाथरस के इलाके में जाएंगे और लो-, लोगों से पूछेंगे कि आखिर जाट और जाटव 24 के रण में किसके साथ चलते हैं। हमारे हाथरस वैसे तो सुरक्षित सीट है, लेकिन यहां से बीएसपी कभी चुनाव नहीं जीती और समाजवादी पार्टी का खाता भी नहीं खुला। पिछले 8 चुनाव में यहां से 7 बार bjp और 1 बार आरएलडी को जीत मिली है। hathras lok sabha seat पर विजेता का फैसला दलित और जाट वोटर करते हैं। ये जिसके साथ खड़े होते हैं जीत भी उसी को मिलती है। हाथरस के जाट और जाटव वोटर्स का मूड समझें, उससे पहले समझते हैं हाथरस का Jati Ganit. हाथरस सीट पर 23.7 फीसदी दलित वोटर की रोल में है। इसके अलावा 14.6% मुस्लिम, 13% जाट और 13% ही राजपूत समाज के मतदाता। वो bjp या जयंत चौधरी के गठबंधन के साथ है या इंडिया अलायंस की तरफ वोट कर रहा है। इस वक्त हम पहुंचे हैं hathras lok sabha seat और गांव का नाम बड़ा शानदार है, चिंता की नगरी। चिंता की नगरी क्यों है, ये साहब बड़ा अच्छा सवाल हो सकता है शुरुआत में। बाबूजी, सबसे पहले ये बताइए आपका नाम क्या है, किस समाज का ये गांव है?
मेरा नाम है राकेश कुमार। ये जाटों का भी गांव है, वैसे लोग सब बिरादरी हैं इसमें, ज्यादा है।
जाट समाज ज्यादा है, तो जाट अब की बार 24 में किसके साथ?
देखो साहब, हमारे तो जयंत के मारे मिले गए नहीं bjp के, तो हम हसन आए।
अच्छा, bjp के थे नहीं, लेकिन जयंत चला गया तो मिल गए। तो क्या जयंत के जाने से फर्क पड़ता है?
हाँ, जयंत के चुन पड़े सब पड़ेगो, जयंत के लोगों को तो जाएंगे ही।
अच्छा, जयंत के लोग, कुछ लोग जाट पहले भी bjp में थे, कुछ जयंत के साथ थे।
हाँ सही।
अब अगर जाट समुदाय को देख रहे हैं 24 के चुनाव में कितना फीसदी इंडिया गठबंधन के साथ, कितना फीसदी bjp और जयंत के साथ?
सौ में से कहां कहां कितने?
ज़्यादातर है कोई में bjp में ही ज़्यादातर जाएगा।
bjp में?
अब जयंत bjp मिल गए तो दोनों।
अच्छा, जयंत के आने से फर्क पड़ता है, ये बात कह रहे हैं। सर, आपका नाम क्या है और आप अगर अपने गांव को, समाज को देख रहे हैं तो अपना जाट समाज कहां नजर आ रहा है चौबीस के चुनाव में?
ये लोकसभा हाथरस पड़ता है हमारा और भाजपा से जो प्रत्याशी हैं वो अनूप वाल्मीकि हैं।
हाँ।
और ये मैं बता दूं कि लोकदल के आने से, जुड़ने से भाजपा मतलब बहुत ही मजबूत हुई है और ये हाथरस जो लोकसभा है कम से कम चार लाख से जो है अनूप वाल्मीकि जी को जिताकर भेजेगी।
अच्छा, अनूप वाल्मीकि जी को जिताकर भेजेगी। मेरा सवाल दूसरा है, मेरा चार लाख का नहीं है, मेरा ये है कि जाट समुदाय में कितने लोग वोट देंगे, कितने फीसदी bjp से नाराज है?
यहाँ तो कम से कम सत्तर से अस्सी जो फीसदी है वो जाट जो है वो सब भाजपा के साथ में।
अच्छा, सत्तर से अस्सी की बात कर रहे हैं। बाबूजी, क्या नाम हुआ आपका?
इंद्रपाल सिंह।
इंद्रपाल सिंह जी, किसान हैं।
हाँ,
तो उस लोगों को क्या कहोगे जो कहते कि जाट bjp से नाराज हैं?
bjp से नाराज तो ये है कि ये मतलब दस साल से गोंडा अलीगढ़ रोड है, बार बार हमने कंप्लेंट कर ली हर विधायक से, हर सांसद से, और इसका कोई मतलब निर्णय आज तक ना भाव।
सड़क नहीं बनी, ये बात में तो सहमति है, नाराजगी है। अब वोट किधर जा रहा है?
वोट ये है कि अब जयंत चौधरी आ गए तो वह वजह से फर्क पड़ रहा है।
अच्छा, तो अगर चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न मिलता है तो जाट समाज का मन पिघलता है।
वो तो पहले ही दे देना चाहिए था, ये तो अब मतलब गठबंधन तोड़ने के लिए जयंत चौधरी को इस वजह से मतलब दिया है, उन्हें पहले ही दे देना चाहिए था।
बाबूजी, क्या नाम हुआ? योजनाएं पहुंची कि नहीं पहुंची?
योगेंद्र सिंह नाम है। योजनाएं आ रही हैं, अब सभी के खाते में दो दो हजार रुपए आते हैं, सभी को राशन मिल रहा है, बराबर सारी चीजें हो रही हैं, लेकिन प्रत्याशी हमारे क्षेत्र से अच्छा नहीं रहा है भाजपा का।
अच्छा, भाजपा का प्रत्याशी अच्छा नहीं रहा है, तो उससे कोई वोट पलटेगा?
वोट अब दे रहे हैं, योगी मोदी जी के नाम पर वोट जा रहा है,
अच्छा, कैंडिडेट नहीं देख रहे, योगी, योगी मोदी देख रहे हैं।
कैंडिडेट नहीं देख रहे हैं। इस बार जो अनूप वाल्मीकि आया है, कम से कम तीन चार लाख रुपए उससे वोटों से जीतेगा।
अच्छा, जीत जाएगा। अब सवाल ये बताइए, पिछले पांच साल में विकास हुआ नहीं हुआ? ये तो हो गई स्थानीय स्तर की बात, आपने कल भी सड़क नहीं बनी या ये योजनाएं आई। देश को देखते हैं तो विकास हुआ नहीं हुआ?
हाँ, विकास तो चल रहा है। अब देखो, सबसे पहली चीज़ तो यह है कि क्राइम नहीं है। रात के ग्यारह बजे आदमी चला जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। दो लाख रुपए जेब में रखो और चले जाओ कहीं भी, किसी भी चोरी वोरी का कोई डर नहीं है।
कोई चर, डर नहीं है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम प्रमोद कुमार है।
प्रमोद कुमार जी, क्या कहना चाह रहे हैं भाई साहब की बात काट?
मैं भाई साहब की बात काट के कुछ नहीं कह रहा हूँ, वही वो कह रहा है वही उसी को मैं कह रहा हूँ। लेकिन जयंत के लिए यहाँ वोट नहीं है, ये तो सब कहने वाली बातें हैं बेकार की।
और bjp का तो यहाँ बिल्कुल ही सुपड़ा साफ है।
सुपड़ा साहब है, यहाँ तो पांच लोग तो bjp के पक्ष में थे।
जो बेकार हैं बिल्कुल।
हाँ अच्छा
आई समझ में पांच साल में एक भर्ती नहीं निकाल के दी उन्होंने।
चलो ठीक है, अब आपकी बात आ, आपका आकलन देख रहे हैं यहाँ ज्यादा।
ठीक है नहीं, कतई भी बेकार हैं जी।
सुनिए सुनिए सुनिए, ज्यादा मेरा सवाल सुन लो गुरुजी, मैं कह रहा हूं आपकी बात सही है।
सही देखो, सही हम हमार हाँ
अब ये बताओ जाट समाज में सौ में से कितने पक्ष में कितने खिलाफ?
भाई पक्ष में मुझे सत्तर परसेंट लग रहे हैं।
अच्छा, फिर भी हारेगी।
क्या खिलाफ लग रहे हैं मतलब वो नहीं, अपने अपने पक्ष की कह रहा हूं मैं।
किसके पक्ष में है? आप पक्ष कहना चाह रहे हैं खिलाफ? अच्छा, तो कौ, कौन मजबूत है, जाट किसके साथ आपके हिसाब से?
हाँ, हमारे हिसाब से तो जो है कि गठबंधन के साथ है।
गठबंधन।
हाँ
गठबंधन मतलब एसपी और ए, इंडिया।
हाँ हाँ यही राहुल, हाँ राहुल और हाँ बिल्कुल नाराज है।
इंडिया। तो जाट नाराज है bjp. 2024 के चुनाव में सभी पार्टियों की तरफ से नए नए चुनावी चेहरे मैदान में हैं। bjp ने मौजूदा सांसद राजवीर दिलेर का टिकट काटकर अनूप वाल्मीकि को मौका दिया है। वहीं एसपी ने जसवीर वाल्मीकि को चुनाव में उतारा है, जबकि बीएसपी ने हेमबाबू धनगर पर दांव खेला है। हाथरस की लड़ाई को दिलचस्प बना रहे हैं ओवैसी और पल्लवी पटेल के प्रत्याशी जयवीर सिंह धनगर। जयंत चौधरी के साथ गठबंधन का फायदा bjp को मिलता दिख रहा है, तो मोदी और योगी अभी भी जाट वोटर्स की पहली पसंद है।
मैं यही कहना चाहूँगा कि सरकार bjp की हो या कांग्रेस की हो, लेकिन अब हम, हमने तो देखा है पिछले दस साल से bjp की सरकार है और हम युवा हैं ये सभी, और एक रोजगार के लिए हम तड़प रहे हैं इधर से उधर। और जो हमारे यहाँ के जो भी प्रतिनिधि रहे हैं, जो भी आप, मुझे तो नाम भी नहीं पता है कौन है कौन है, लेकिन मैंने कभी उनको यहाँ देखा नहीं है।
प्रतिनिधि आए नहीं, रोजगार बड़ा मुद्दा है, रोजगार की बात अखिलेश और राहुल करते हैं, तो क्या उनके पक्ष में वोट जाएगा?
जी। अगर वो सीधे सीधे अगर होते यहाँ से तो बिल्कुल जाता, मेरी तरफ से तो उन्हीं के लिए जाता, लेकिन उनकी तरफ से कोई है नहीं, सीधा सीधा उन्होंने कुछ गठबंधन कर रखा है, तो इसलिए मेरा मानना तो हाँ, नोटा मेरी तरफ से तो नोटा की तरफ जाऊंगा मैं तो बिल्कुल।
अच्छा, आप समाजवादी को नहीं दोगे, आप ये कह रहे हो? अच्छा, नोटा है। अब ये बताइए, आप नाराज हैं, फिर अखिलेश और कांग्रेस को आप वोट विकल्प क्यों नहीं मानते?
अब वो दोनों को, वो दोनों एक साथ हैं इसलिए नहीं मानता मैं उनको।
अच्छा, दोनों एक साथ, वो कह रहे हैं कि वो विकल्प इसलिए नहीं, वो गठबंधन है, उनका गठबंधन नहीं।
जी जी।
आप क्या सोच रहे हैं?
मैं कुछ नहीं सोच रहा हूँ।
वोट नहीं दे। गुड़िया ऊपर खड़ी सोच रही है। वोट है आपके पास? आप स्कूल कॉलेज जाते हैं, क्या करते हैं?
जी मेरी बीए की थर्ड ईयर है, फाइनल सिक्स सेमेस्टर है ये।
अच्छा, क्या नाम हुआ आपका?
प्रीति चौधरी।
प्रीति चौधरी। आप महिलाओं में, युवा में बात होती है तो राजनीति को लेकर क्या बात होती है, क्या तस्वीर नजर आती है? सरकार पास के फेल,
सरकार इस बार bjp की ही आनी है।
bjp की आनी है, किस बात पे?
हाँ, क्योंकि हाँ। बोले चाहे कोई कुछ भी, लेकिन वोट वो वहीं डाल के आएगा।
हाँ, क्यों?
बोलो बोलो, बताओ बताओ क्यों, कैसे?
क्योंकि इंसान बाहर से कुछ और अंदर से कुछ और होता है। बाहर से दिखाने को इसलिए होता है कि हम बीजेपी की तरफ नहीं है, हम तो इसकी तरफ है उसकी तरफ है, और वोट वहीं जाएगा bjp की।
हाँ, ऐसा क्या राज की बात है, bjp की तरफ क्यों जा रहा है?
क्योंकि इसलिए जा रहा है कि कहीं ना कहीं bjp में फायदा है, अच्छाइयाँ हैं,
फायदा है, अच्छाइयां है।
अच्छाइयाँ हैं।
तो गुड़िया ने राज खोल दिया है। सभी बाबा जो नीचे बैठे हैं ना, ज्ञान दे रहे थे कि ये है वो है, भाई है यहाँ पर, सबकी बात सुन रही थी गुड़िया। गुड़िया कह रही है कि ऊपर से कोई कुछ कहे वोट bjp को जाएगा। तो ये चिंता की बात विपक्षियों के लिए भी है। ऐसी क्या बात है कि जो bjp का विरोध करने वाले बात करते हैं, बयान देते हैं, उनके बच्चे कहते हैं कुछ भी कह ले वोट bjp को जाएगा, ये बड़ी बात है। सर आपका नाम क्या हुआ?
लोकेश कुमार।
लोकेश जी, यहां bjp को लेकर एक आम सहमति सी महसूस हुई मुझे, क्या सचमुच यही तस्वीर है या हमने गलत कठेल कर ली है?
बिल्कुल सही तस्वीर है। जब वहाँ वोट देने जाते हैं ना, कहीं कहीं कोई बी एस पी पे दे रहा हो चाहे सपा पे दे रहा हो, लेकिन वहाँ फूल दिखता है तो बटन जो मतलब मोहर हमारी
हम्म,
बटन कोई पे दबा।
फूल पे ही जाती है।
ऐसा कैसे हो जाता है, किस बात पे?
मोदी योगी की वजह से।
मोदी योगी कैंडिडेट नहीं,
हाँ, हम, हमारी जो उनकी जो नीति, बाहरी नीति है, जो विदेशी नीति है, इतनी अच्छी है कि देश कहीं से और कहीं पे पहुंच गया।
विपक्ष तो कह रहा है किसान बेहाल है, आप कह रहे हो कि विदेश नीति पे तय कर रहे हैं।
तो वैसे ही बकते रहते हैं, ऐसे ही बकेंगे, कुछ नहीं है, खाली घंटी है।
हाँ, अच्छा, खाली घंटी है, ऐसे बजा रहे हैं,
हाँ, ऐसे ही बजा रहे हैं, ऐसे ही बजाते रहेंगे, कुछ नहीं होगा।
कुछ नहीं होगा।
चार जून के बाद देख लेना।
अच्छा,
हाँ, सब रिजल्ट तुम्हारे और हमारे सबके सामने होगा।
तो बाबूजी कह रहे हैं कि विपक्ष ऐसे ही घंटी बजा रहा है, कुछ नहीं है, खाली घंटी है। बात कह रहे हैं कि योगी और मोदी के चेहरे पर है। अब जरा गांव का नाम सुनिए, चिंता की नगरी गांव का नाम है। गांव तक पहुंचने वाली सड़क खराब है, सौ फीसदी लोग सड़क को लेकर नाराज हैं, कह रहे हैं विकास काम गांव में नहीं हुआ, वोट फिर भी bjp को। अब आप समझ लीजिए ईवीएम हैक कैसे है। hathras lok sabha seat में पांच विधानसभा सीटें हैं, जिनमें से चार पर bjp और एक पर आरएलडी का कब्जा है। हाथरस के ग्रामीण इलाकों में केंद्र सरकार की बेनिफिशियरी स्कीम और योगी सरकार की कानून व्यवस्था गेम चेंजर साबित हो रही है। इस वक्त हम हाथरस के मनसिया गांव में पहुंचे हैं। हाथरस एससी रिजर्व सीट है और इस गांव का कॉम्बिनेशन भी कुछ ऐसा है, जाट और जाटव दोनों समाज इस गांव में रहते हैं। पूछ लेते हैं कि जाट किसके साथ और जाटव किसके साथ। हमारे साथ गांव के बड़े बुजुर्ग से लेकर नौजवान तक सब हैं। ए, सर आपका नाम क्या हुआ?
जी कन्हैया लाल।
कन्हैया लाल जी, आप प्रधान भी हैं।
जी प्रधान।
कितने वोट हैं यहाँ?
तैतीस सौ तैतीस।
तैतीस सौ तैतीस, बड़ा गांव हुआ।
बड़ा काम।
तो क्या तस्वीर नजर आ रही है 2024 की?
दो हज़ार चौबीस में मोदी जी आएंगे।
मोदी जी किस बात पे?
उन्होंने अच्छा काम किया है गरीबों के लिए, राशन और मकान, शिक्षा, बहन बेटी आराम से जाती आती है, कोई परेशानी नहीं है, नहीं कोई गुंडा मवाली है।
बाबा आपने तो बहुत सारे चुनाव देखे, क्या नाम हुआ?
क्या नाम हुआ? विक्रम सिंह नाम है तो।
विक्रम सिंह। तो विक्रम जी, अपने समाज में अगर जाट समाज की बात की जाए तो कितनी फीसदी वोट किस पार्टी की तरफ दिख रहा है?
जाट तो bjp में ज़्यादा है।
जाट bjp में जा रहा है। और जो कहते थे कि जाट तो bjp से नाराज है
नहीं, काम काम के लिए
काम के लिए कौन से कौन से काम हुए?
सारे काम है bjp क्या जगह है हम्म, पूरे बढ़िया काम है रहे हैं, पब्लिक का जो चाहिए वही काम हो रहे हैं।
काम हो रहे हैं। तो यहां समाजवादी पार्टी भी है इंडिया गठबंधन के साथ, बीएसपी भी है।
समाजवादी पार्टी का यहाँ कोई विरोध नहीं है,
कोई नहीं है। आपका नाम क्या हुआ, क्या करते हैं, कहां तक पढ़े?
शिवम चौधरी।
शिवम चौधरी, कहां तक पढ़े?
बीटेक।
बीटेक किए हैं, तो नौकरी लगी?
नहीं, की नहीं है, लगी तो उसी।
नहीं लगी, बेरोजगार है। अच्छा, लगी है कि नहीं?
हाँ, बिजनेस कर रहे हैं।
क्या कर रहे हैं? अच्छा, बिजनेस कर रहे हैं। एक नौजवान जाट समाज से क्या सोच रहा है 24 के चुनाव को लेकर? एक तरफ मोदी हैं जो कह रहे हैं विकास किया, एक तरफ विपक्षी हैं जो कह रहे हैं कि नौजवान बेरोजगार है, महंगाई बढ़ गई।
जयंत चौधरी के साथ है हम तो, जयंत चौधरी जहाँ जाएंगे वहीं जाएंगे।
अच्छा, जयंत चौधरी के साथ।
जी,
जयंत चौधरी के साथ कितने फीसदी वोट थे जो इस पलट जाएंगे? बहुत से तो इस बात से भी नाराज हैं कि जयंत चौधरी क्यों आ गए इधर।
हमारा जो एरिया है वो 80 से 90 परसेंट।
80 से 90 परसेंट। तो जयंत चौधरी भी एक बड़ा फैक्टर यहां पे नजर आ रहा है। ओवैसी का नया गठबंधन सबसे ज्यादा नुकसान एसपी को पहुंचा रहा है। akhilesh yadav पीडीए यानी पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक वोटरों के नाम पर चुनाव लड़ रहे हैं, तो ओवैसी के पीडीए का मतलब पिछड़ा दलित और मुस्लिम है, यानी दोनों पार्टियों का टारगेट एक ही है। इन दोनों के अलावा मायावती की पार्टी का दावा भी दलित वोटर्स पर है। हाथरस में पीडीएम और पीडीए 40 फीसदी के करीब है। इसी 40 फीसदी वोट के लिए एसपी, बीएसपी और ओवैसी के गठबंधन में लड़ाई है। bjp के अनूप वाल्मीकि को एससी के साथ जाट और अपर कास्ट का वोट मिलने की उम्मीद है, यानी bjp के वोट बैंक का समीकरण 50 फीसदी के करीब है। 2019 लोकसभा चुनाव में एसपी बीएसपी गठबंधन के बावजूद bjp को हाथरस में कामयाबी मिली थी। bjp के राजवीर दिलेर ने एसपी अलायंस के रामजी लाल सुमन को दो लाख साठ हजार से अधिक अंतर से हराया था। 2024 में मायावती अकेले चुनाव लड़ रही हैं। ऐसे में हाथरस के दलित समाज, खासतौर पर जाटव वोटर पर सबकी नजर है। 2024 में जाटव बीएसपी के साथ ही रहेंगे या नया विकल्प तलाशेंगे? इस वक्त हम हाथरस के ओटपुरा इलाके में हैं। पीछे आप संविधान देख रहे हैं, भीमराव अंबेडकर जी की तस्वीर है, जाटव मोहल्ला है और समाज के लोग हमारे साथ हैं। 24 के चुनाव में क्या सोच रहे हैं वो बात कर लेते हैं। सर, आपका नाम क्या है?
राजीव सिंह बघेल।
राघवीर सिंह बघेल। बघेल साहब, क्या तस्वीर नजर आ रही है समाज की, कहां वोट जाता दिखाई दे रहा है?
समाज को बसपा को जाएगा।
बसपा को जाएगा।
हाँ जी।
बसपा यहां से कभी जीत नहीं पाई, इस बात का अफसोस आपको?
हाँ, पहले नहीं जीत पाई पर अब टक्कर है।
अब टक्कर है।
हाँ,
कितना फीसदी जाटव समाज बसपा के साथ होगा?
जाटव समाज तो हंड्रेड परसेंट है।
हंड्रेड परसेंट है।
हाँ हाँ।
बघेल समाज भी हंड्रेड परसेंट है।
अच्छा सर, आपका नाम क्या है?
हाँ।
राजेश सिंह एडवोकेट,
एडवोकेट साहब, किस समाज से आप आते हैं?
जाटव समाज से हूँ।
जाटव समाज से आते हैं। तो मैं आपसे समझना चाहता हूँ, एडवोकेट हो तो माना जाता है कि जाटव समाज में पढ़ा लिखा इंसान एक विचारक होता है, वो चर्चा करता है। मैं आपसे समझना चाहता हूं, हाथरस एससी रिजर्व सीट है, बावजूद इसके एसपी बीएसपी कभी नहीं जीती यहां पे, bjp हमेशा जीतती आई। अब की बार क्या नजर आ रहा है और इसके पीछे का राज क्या है?
राज क्या राज कुछ नहीं है, यहाँ तो शुरू से bjp जीती है, bjp जीती जीती आई है और जीतेगी हमेशा bjp.
हमेशा जीतेगी। किस बात पे?
इस बात पे एक तो आंकड़े भी देखे जाते हैं लोकसभा क्षेत्र में कितने आंकड़े, किस जातिवाद कितने लोग हैं यहाँ पर, बहुत चीज देखी जाती है यहाँ पर, है ना। और दूसरी बात विकास भी किया है bjp ने, ऐसी बात नहीं है कुछ भी, है ना। जाटव समाज तो बना हुआ है ही है बस जाट बसपा से, है ना। बसपा को वोट देगा वो हंड्रेड परसेंट देगा और देता देता आया देता रहेगा।
तो कह रहे हैं जाटव समाज बीएसपी के साथ खड़ा रहेगा, लेकिन यहां bjp जीतती आई है। सर, आपका नाम क्या हुआ? आप 24 के चुनाव को कैसे आंक रहे हैं?
मेरा नाम चौधरी विजेंद्र सिंह है, मैं जाटव समाज से ही हूँ। बाकी तो चुनाव देखिए, मैं किसी पार्टी का विरोधी नहीं हूँ, मैं केवल पार्टी की जो गलत नीतियों का विरोधी होता हूँ और उन्हीं का विरोध करता हूँ, ना मैं किसी पार्टी का विरोध करता हूँ, ना ही मैं किसी प्रत्याशी का विरोध करता।
अच्छा,
लेकिन जो पार्टियों की जो नीतियाँ होती हैं, अगर अच्छी नीति होती है उनको एक्सेप्ट करता हूँ, गलत नीतियाँ होती हैं उसका विरोध करता
तो कौन सी पार्टी की नीतियां बेहतर है?
हूँ। bjp में भी काफ़ी सारी नीतियाँ बहुत अच्छी हैं और उनका मुझे भी लाभ मिला है।
अच्छा, कौन सा लाभ मिल गया?
आज जो ये पूर्णा फ्लेक्स पॉइंट है आपके सामने, ये bjp की देन है मेरे सामने।
अच्छा, आपको लोन वोन मिला कुछ?
जी।
अच्छा, तो बेनिफिशियरी है। जाटव समाज के यूथ वोटर्स में मायावती को लेकर नाराजगी भले ही दिख रही हो, लेकिन जाटव समाज के वोटिंग पैटर्न में कोई खास बदलाव नहीं दिख रहा। आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम कुलदीप जाटव।
कुलदीप जाटव, एक नौजवान है, क्या करते हैं, कहां तक पढ़े?
मैं ग्रेजुएट हूँ और एलएलबी की है वो मैंने।
ग्रेजुएट, एलएलबी की है, बहुत अच्छी बात है। अब आप कैसे आंक रहे हैं, क्या जात पात की दीवार टूट रही है या अभी भी बरकरार?
बिल्कुल बिल्कुल, जात पात की दीवार टूट रही है और जाति व्यवस्था में जो बटा हुआ समाज था हमारा जाटव, और इस बार जाटवों का वोट जा रहा है गठबंधन को। अभी भैया बैठे ये बघेल समाज से हैं और आपने पूछा कि जाटवों का वोट कहाँ जा रहा है, तो बघेल भैया कैसे बताएंगे ये बघेल समाज से कि जाटवों का वोट कहाँ जा रहा है? जाटवों का वोट तो जाटव बताएगा ना कहाँ जा रहा है।
हाँ बताइए कहां जा रहे हैं,
तो जाटवों का वोट इस बार गठबंधन को जा रहा है, इस बात पर जा रहा है क्योंकि जब समाज के ऊपर कोई समस्या आती है और या भी कोई विपक्ष की भूमिका की निभाने की जब बात आती है तो बहन जी एसी के कमरे से नहीं निकलती हैं।
किस बात पे? अच्छा।